तो जी यहां तो सब्सक्राइब फिर से हो जागे त्यारी को और ने शांदार धावा के दार रिव्यू देखने के लिए जिसमें होने वाली है गारी हमारी टाटा नैनो इलेक्ट्रिक जी हां दोस्तों इलेक्ट्रिक गारी बिल्कुल आपने साइज होना बहुत भाई लोग सब्सक्राइब यहां तो तो इसे मोडिफाइब गारी को ऊठा करके और मौडिफाइब गारी है अब बहुत भाई लोग ऐसे भी बोलें कि भाई यह तो मोडिफाइब कर रही है मतब नया तो मिलने रहे हैं तो नया वापस से गाड़ी को बनाया जा रहा है और वह आपको आपको दोकारी यह दो वेरियंट वेस्ट मोडल और दूसरी आपकी टॉप मोडल तो डिपेंड ऑन यूग कि आप कौन सा आपको body color सब कुछ देखने को मिलने वाला वैसे बात करें features की features तो कुछ खास मुझे अच्छी नहीं लगी गाड़ी की normal features होती है जो राइनो के अंदर आया करती थी वह यह कहीं साब से कुछ और इनको features बढ़ाना चाहिए था बटो नहीं किया गया बट इट सोके अब जिनको भाई पसंद हो तो लेंगे ना क्योंकि मुझे पसंद हो ना हो से तो कोई मतलब नहीं है किसी को तो चलिए इस review को start करते और अगर आपको चाहिए तो आपको कमेंट करो आपका भाई यह ना आपके लिए सेकेंड भी लेकर के आए और ऐसे नहीं कभी तक मैं लेकर के नहीं आयों बहुत सारा मैं लेकर गया चुका हूं टाटन नो इभी जो कि मेरे पहले का वीडियो पढ़ा भी होगा फोर सेल का तो अगर आपको आगे भी चाहिए तो आपको कमेंट करें आपके मैं रिव्यू कर दूंगा सबस्क्राइब के साथ सुरुबात करते हैं इसकारी का इसकारी को मिल जाता दोस्तों काफी प्रीम आपको डासबोर्ट का देखने को मिल जाता और बिल्ट क्वाल्टी कहना यह नही को काँ घंच वनगा सबस्क्राइब छो आपको ग्लब उक्सपीकर सबस्क्राइब कर दोमें यहां कि तो गारी का इन्दर सर्फ चार स्पीकर दी गई हैं जो की काफी पवर्फुल स्पीकर्स हैं सपीकर्स पर छोब आपका आप ऐसा फील नहीं होगा कि कोई सस्ता घाड़ लिया करते थे तो इसमें आपको जो मीटर था नो नॉर्मल बेसिक वाला मिलता था बट इसमें आपको डिजिटल स्पीड ओंटर देखने को मिलने वाला है तो यह काफी अच्छी बात है और साथी साथ एसी की बात करें तो गाड़ी का अंदर आपको फ्रेंट में चार एसी और देखने को नहीं मिलने वाला सिंपल से पस चार दिया गए जो की आपको फ्रांट में मिलने वाले और वी थीटर का बात करें तुझी हां गाड़ी का अंदर आको वी थीटर मिल जाता है तो यह काफी अच्छी बात है साथी साहथ बात करें म्योजिक सिस्टम की तो आपको आड़ी के गियर आपको आटमैटिक वाली मिलने वाली है ेमट गाड़ी या अगर आ डाम ऊटमैटिक हारी तो आपको आपको घाड़ी मोस की बास करें तो ड्राइब मोड मिल जागा रिवर्स तब कौस्त रहे गा तो फोलब होता है और इसमें आपको एक sports mode जो है additional features मिल जाता है हलाकि sports mode ज्यादा कुछ खास useful तो नहीं है ज्यादा आपका battery घीचेगा कुछ फाइदा होगा नहीं लेकिन हाँ दिया गया है sports mode तो आप sports mode पे भी इस गाड़ी को चला सकते हैं और एक सबसे बड़ी दिक्कत थी नाइनो लवर्स को कि गाड़ी का भूड जो था ओपन करने का features नहीं मिला करता था लेकिन अगर आप electric नाइनो लेने जाते तो इसमें आपको बूट ओपन करने का features मिलेगा फिर चाहें आप बेस लेने जाए नहीं या फिर टॉप मोड़े लें जाए तो जो नहीं रोट डिजाइन किया गया ना उससे पर सब्सक्राइब जो कि आपको ट्विस्ट में देखने को मिला था उसी मॉडल का सिर्फ असर्फ डिजाइन किया गया तो काफी अच्छी बात है और मैं तो प्राइज यार अपको यहीं करना भी चाहिए और इस गारी के टेनलाइट्स की बात करते तो गारी के टेनलाइट्स भी तो नॉर्मल बेसिक सी मिलती है कोई आपको समें LED लाइट्स देखने को नहीं मिलने वाला है नॉन्मल जो बलवाली आती है वहीं दी गई है और आपको कैमरा भी लगवान मिल जाता है जो कि पहले की नैनों में नहीं आया करती थी पैट्रॉल में फिर चाहिए वो टॉप मोडलो या फिर बेस मोडलो आफ्टा मार्केट लगवाना पड़ता था और बात करें वील साइज की स्काड़ी की तो दोस्तों वील साइज जो प चलवा ही सकते हैं तो उसमें ख्यार कोई दिक्कत नहीं है और लोग की बात करें तो बेस मोडल या फिर टॉप मोडल काफी जवरस मिल देगा बस इस गाड़ी काफी जाद आपको खराब लग सकता है वैसे बहुत भाई लोग को नहीं बिलेगा जो नैनो लवरस उनको पॉ पॉट है वो आपको आगे में देखने को मिलना वाला आगे में बोले तो जहां पर नैनो में पेट्रोल ललवाय करते था पेट्रोल वर नीट नैनो में वहीं पर दोस्तों इसका चारजिंग पॉट डिया गया जो कि काफी ज्यादा देखा जाए तो गलत किया आगया है बाहर गली वाली में लगाते हो तो आपको गाड़ी के सामने बैठना पड़ जागा वह इसलिए क्योंकि आगे मैं बोनट खोल करके चार्जिंग लगा रहे हो वायरिंग है आपका स्टेपनी है बहुत कुछ दिखकत हो सकती है तो दिखकत कहीं कहीं होने वाली यह आप अच्छे से जाल लेजेगा तो गाड़ी लेने से पहले जो जो था मैं आपको सारा कुछ क्लियर कर देना चाहता था जो कि लगवग लगवग मैंने क्लियर कर दिया तो आपको दिखकत नहीं ही होना चाहिए गाड़ी लेन से पहले कुछ और जानकारी सब्सक्राइब करें तो दोस्तों रियर विल ट्राइब गाड़ी आपको मिल जाती है और गेर बोक्स आपको आपको आटमेटिक मिलना वाली जिरो फूर्टी किलोटर पर आउर का स्पीड है जो गाड़ी है सर्फ फॉर से 5.8 सेकेंड में चली जाती है और बात करें एवरेज की तो दोस्तों यह गाड़ी आपको एक फूल चार्च पे 140 क्लमोटर का राम से अबरेज निकाल देती है जो कि एक इवी गाड़ी के तरफ से देखा जाए तो काफी जयाता बेस्ट एबरेज और चारजिंग टामिंग इसका आपको साथ सारे साथ घंटा देखने को मिल जा अबलते हैं कि आपको वीडियो पसंद आई हो अगर वीडियो पसंद आई हो तो जादे कुछ करना नहीं वीडियो को लिए करिए चानल पना को सेयर करें हम बलते हैं से नहीं इनफर्मिशन के साथ